आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने दो बड़ी-बड़ी इमारत देख रहे होंगे और कुछ पिक्चर देख लीजिए आप लोग। इन्हें आप लोग supertech twin tower के नाम से जानते हैं और आप सभी को मालूम होगा कि 28 अगस्त को इन्हें गिरा दिया जाएगा, यानी कि इन्हें ध्वस्त कर दिया जाएगा। अब आप सबके मन में ये भी सवाल उठ रहा होगा कि आखिर इन्हें गिराया क्यों जा रहा है, जब बनाया गया था तो गिराया क्यों जा रहा है। तो आपको बता दूं कि देखिए हमारे देश में इस तरह की कई बार घटनाएं होती रहती हैं। पहले आप देखते हैं कि कानून की धज्जियां उड़ाकर कोई काम किया जाता है, उसके 10 से 20 साल बाद मालूम चलता है कि अच्छा ये तो कानून की धज्जियां उड़ा के काम किया गया था और इसे अब रोकना चाहिए, इस पर प्रतिबंध लगाए, लगाना चाहिए। तो यही मामला है आपका ट्विन टावर का। इन इमारतों को नियमों का धज्जियां उड़ाकर पहले बनाई गई, उसके बाद आप देखिए कि ये सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया और सुप्रीम कोर्ट ने ये आदेश दिया कि इन्हें गिरा दिया जाए। और इसमें आप देखेंगे आपका पुलिस व्यवस्था हो, नेता हो, सब लोग शामिल रहते हैं। देख लीजिए आप, देखिए आस पड़ोस से कितने ऊंचाई पर बनी दिखाई दे रही है। तो इनके बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, ये कब शुरू हुई थी और ये पूरा मामला है क्या। पहले आप लोग देखिए उत्तर प्रदेश में है। कहाँ है? उत्तर प्रदेश के नोएडा में आप लोगों को सेक्टर तिरानवे ए में देखने को मिलेंगे दो टावर हैं। और उत्तर प्रदेश वैसे भी आप जानते हैं कि राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है और इस तरह के काम खासकर आप देखिए उत्तर प्रदेश में ही होते हैं। और आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में 403 सीटें हैं, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। तो उत्तर प्रदेश की नोएडा में आपको ये देखने को मिलेगी। supertech twin tower की अगर हम लोग विवाद की बात करें तो ये विवाद करीब डेढ़ दशक पुराना है। नोएडा के सेक्टर तिरानवे ए में सुपरटेक एमराल्ड कोर्ट के लिए जमीन आवंटन 23 नवंबर 2004 को हुआ था। ये 2004 की घटना है। और इस प्रोजेक्ट के लिए नोएडा अथॉरिटी ने सुपरटेक को चौरासी हजार दो सौ तिहत्तर वर्ग मीटर जमीन आवंटित की थी। और फिर आप देखेंगे कि 16 मार्च 2005, 16 मार्च 2005 को इसकी लीड डीड हुई और लेकिन उस दौरान जमीन की पैमाइश में लापरवाही के कारण कई बार जमीन बढ़ी या घटी हुई भी निकल आती थी।
तो ये बात थी। और फिर आप देखेंगे सुपरटेक एमराल्ड कोर्ट के मामले में भी प्लॉट नंबर चार पर आवंटित जमीन के पास आप देखेंगे छः पॉइंट पाँच पाँच छः पॉइंट सिक्स एक वर्ग मीटर जमीन का टुकड़ा निकल आया और जिसकी अतिरिक्त लीज डीड आप देखेंगे 21 जून 2006 को बिल्डर के नाम पर कर दी गई। और लेकिन ये दो प्लॉट्स 2006 में नक्शा पास होने के बाद एक प्लॉट बन गया और इस प्लॉट पर सुपरटेक ने एमराल्ड कोर्ट प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया और इस प्रोजेक्ट में ग्राउंड फ्लोर के अलावा 11 मंजिलों के 16 टावर बनाने की योजना थी। इस शुरुआत की बात हो रही है। फिर आप देखें कि नक्शे के हिसाब से आज जहां पर 32 मंजिला एपेक्स और सियाने खड़े हुए हैं, ये टावर खड़े हुए हैं, वहां पर ग्रीन पार्क दिखाया गया था और इसके साथ ही यहां पर एक छोटी इमारत बनाने का भी प्रावधान किया गया था। यहां तक भी सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन 2008-9 में इस प्रोजेक्ट को कॉम्प्लिकेशन सर्टिफिकेट भी मिल जाता है और पैसे में सब कुछ दम है। एक फैसले से एक गहराया था ट्विन टावर्स का विवाद, लेकिन इसके बाद आप देखेंगे उत्तर प्रदेश सरकार के एक फैसले से इस प्रोजेक्ट में विवाद की नींव पड़ती है। ये बात है 28 फरवरी 2009 को। उत्तर प्रदेश शासन ने नए आवंटियों के लिए F A R, F A R बढ़ाने का, फ्लोर एरिया रिसीव बढ़ाने का निर्णय लिया और इसके साथ ही पुराने आवंटियों को कुल मिलाकर एफ ए आर का 33% तक खरीदने का विकल्प भी दिया गया। एफ ए आर बढ़ने से आप देखेंगे आप उसी जमीन पर बिल्डर ज़्यादा फ्लैट्स बना सकते थे और इससे सुपरटेक ग्रुप को यहाँ से बिल्डिंग की ऊंचाई 24 मंजिल और 73 मीटर तक बढ़ाने की अनुमति मिल गई। और यहाँ तक कि भी एमराल्ड कोर्ट प्रोजेक्ट के वायरस ने किसी तरह का विरोध भी नहीं किया। लेकिन आप देखेंगे कि इसके बाद तीसरी बार जब फिर से रिवाइज्ड प्लान में इसकी ऊंचाई 40 और आप देखेंगे उनतालीस मंजिला करने के साथ ही 121 मीटर तक बढ़ाने की अनुमति मिली तो फिर होम वायर्स का सब्र टूट गया। यानी कि आप देखिए कि ये जो लोग थे इनका गुस्सा आया और आप देखिए ये क्या किए, यहाँ से कार्रवाई करनी, एफआईआर करवानी, कोर्ट जाना शुरू कर देते हैं। और आप देखें कि बिल्डर अथॉरिटी ने बार्स को नहीं दिया था। ये नक्शा आर डब्ल्यू ए यानी कि रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन ने बिल्डर से बात करके नक्शा दिखाने की मांग की, लेकिन वायर्स के मांगने के बावजूद बिल्डर ने लोगों को नक्शा नहीं दिखाया। तब आप देखेंगे आरडब्ल्यूए ने नोएडा अथॉरिटी से नक्शा देने की मांग की और यहाँ भी, यहाँ भी घर खरीदारों को कोई मदद भी नहीं मिली। एपेक्स और सियाने को गिराने की इस लंबी लड़ाई में शामिल रहे प्रोजेक्ट की निवासी यूबीएस तेवरिया का कहना है कि नोएडा अथॉरिटी ने बिल्डर के साथ मिलीभगत करके भी इन टावर्स के निर्माण को मंजूरी दी। और उनका आरोप है कि नोएडा अथॉरिटी ने नक्शा मांगने पर भी कहा कि वो बिल्डर से पूछकर नक्शा दिखाएगी, और जबकि बिल्डिंग बायलॉज के मुताबिक किसी भी निर्माण की जगह पर नक्शा लगाना लगा होना अनिवार्य है। और इसके बावजूद आप देखेंगे वायर्स को प्रोजेक्ट का नक्शा नहीं दिखाया गया और वायर्स का विरोध करने के बाद सुपरटेक ने इसे अलग प्रोजेक्ट बताया। और फिर आप देखेंगे 2012 में हाईकोर्ट पहुंचता है ये मामला। ट्विन टावर का मामला किसी तरह का रास्ता दिखाई ना देने के बाद 2012 में वायर्स ने इलाहाबाद हाईकोर्ट में करूप किया और कोर्ट के आदेश पर पुलिस जांच के आदेश दिए गए और पुलिस जांच में वायर्स की बात को सही बताया गया। और तेव-, तेवतिया का कहना है कि इस जांच रिपोर्ट को भी दबा दिया गया। और इस बीच आप देखेंगे वायर्स अथॉरिटी के चक्कर लगाते रहे, लेकिन वहां से नक्शा नहीं मिला। और इस बीच आप देखेंगे खाना पूर्ति के लिए अथॉरिटी ने बिल्डर को नोटिस तो जारी किया, लेकिन कभी भी बिल्डर या अथॉरिटी की तरफ से वायर्स को नक्शा नहीं मिला। और फिर आप देखेंगे ट्विन टावर क्यों बने एमराल्ड कोर्ट के निवासियों के लिए खतरा। ये आप देखेंगे वायर्स का आरोप है कि इन टावरों को बनाने में नियमों को ताक पर रखा गया है। और सोसाइटी के निवासी यूबीएस तेवतिया का कहना है कि टावर्स की ऊंचाई बढ़ने पर दो टावर के बीच का अंतर बढ़ाया जाता है। और खुद फायर ऑफिसर ने भी कहा है एमराल्ड कोर्ट ने से एपेक्स या सियाने की न्यूनतम दूरी 16 मीटर होनी, मीटर होनी चाहिए, लेकिन एमराल्ड कोर्ट के आप देखेंगे टावर से इसकी दूरी महज 9 मीटर देखने को मिली। और इस नियम के उल्लंघन पर नोएडा अथॉरिटी ने फायर ऑफिसर को कोई जवाब भी नहीं दिया। और 16 मीटर की दूरी का नियम इसलिए जरूरी है क्योंकि ऊंचे टावर के बराबर में ना होने से आप देखिए कि होने से हवा धूप रुक जाती है। और इसके साथ ही आप देखेंगे आग लगने की दशा में दो टावर्स में कम दूरी होने से आग फैलने का भी खतरा बढ़ता है। और निवासियों का यह भी आरोप है कि नए नक्शे में इन बातों का ख्याल भी नहीं रखा गया। और तेवतिया का कहना है कि बिल्डर ने आईआईटी रुड़की के एक असिस्टेंट प्रोफेसर से निजी मंजूरी लेकर निर्माण कार्य शुरू करा दिया। और जिस जब इस तरह के प्रोजेक्ट में आईआईटी की आधिकारिक मंजूरी आवश्यक है तो जिसका यहाँ पर पालन नहीं किया गया। यानी कि आप देखिए हर जगह कानूनों की धज्जियां उड़ाई गई, कानूनों की अनदेखी की गई। और ट्विन टावर के गिराने में कितना करोड़ का खर्च आ रहा है, ये बनाने की अलग बात है, इनमें खर्च देखिए आप, गिराने की केवल बात हो रही है। ट्विन टावर्स को गिराने में करीब 17.55 करोड़ रुपए का खर्च आने का अनुमान है। और एक खर्च भी आप देखिए कि सुपरटेक को ही को उठाना होगा, लेकिन इसके पहले कुल 950 फ्लैट्स के इन दो टावर्स को बनाने में ही सुपरटेक के 200 से आप देखिए 300 करोड़ रुपए खर्च कर चुकी है।
और गिराने का आदेश जारी होने से पहले इन फ्लैट्स की मार्केट वैल्यू बढ़कर आप देखेंगे 700 से लेकर 800 करोड़ तक पहुँच चुकी थी। और ये वैल्यू तब है जब, जबकि विवाद बढ़ने से इनकी वैल्यू घट चुकी है। अब रियल एस्टेट के जानकारों का मानना है कि इस इलाके में दस हज़ार रुपये प्रति वर्ग की फीट का रेट है और इस हिसाब से आप देखेंगे बिना किसी विवाद की इन टावर्स की बाजार कीमत एक हज़ार करोड़ के पार निकल गई होती। और सुपरटेक ने इस नुकसान से बचने की भरसक कोशिश भी की है और कोर्ट में तमाम तरह की दलीलें भी दी हैं और जिसमें एक टावर गिराकर वहां दूसरे को खड़े रहने की विकल्प भी सुझाया था। अब ये टावर जमी दोज हो जाएंगे और ये धोखाधड़ी करने वाले डेवलप्स, डेवलपर्स के लिए एक सख्त संदेश भी होगा। हालांकि वायर्स का कहना है कि इस खेल में शामिल नोएडा अथॉरिटी से संबंधित अधिकारियों को भी सबक मिलना चाहिए। और आप देखेंगे 24 अधिकारी और कर्मचारियों के खिलाफ एफआईआर भी हो चुकी है। ट्विन टावर के अवैध निर्माण के खिलाफ पहले आर डब्ल्यू डब्ल्यू ए नोएडा अथॉरिटी के पास था। उदय भान सिंह बताते हैं कि अथॉरिटी ने इस मामले में बिल्डर के साथ साथ दिया, जिससे के बाद आप देखेंगे ये मामला जैसे तैसे हाईकोर्ट तक ले कर जाया गया। और 2014 में आप देखेंगे इलाहाबाद हाईकोर्ट ने टावर तोड़ने का आदेश भी दिया था। वहीं इस मामले में आप देखेंगे 1 सितंबर को अथॉरिटी के सीईओ ने एक कमेटी भी का गठन किया था और 26 घंटे के अंदर ट्विन टावर से जुड़े जांच रिपोर्ट सामने आई थी और जिसमें आप देखेंगे 12 से 15 अधिकारियों को इसके लिए जिम्मेदार भी बताया गया था। फिर आप देखेंगे साल 2021 में एक हाई लेवल एसआईटी का गठन हुआ था और जिसमें पूरी जांच करके शासन को अपनी रिपोर्ट भी सौंपी गई थी। फिर आप देखेंगे 4 अक्टूबर 2021 को इस रिपोर्ट के आधार पर नोएडा अथॉरिटी के 24 अधिकारी और कर्मचारियों पर एफआईआर भी की गई थी। और पिछले साल गिराए जाने थे ये टावर। सुप्रीम कोर्ट ने आप देखेंगे 31 अगस्त 2021 को ट्विन टावर को गिराने का आदेश दिया था। और सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि हमारी सर्वोच्च अदालत है, एक संवैधानिक संस्था है। और आप देखते हैं जब कहीं कोई न्याय नहीं मिलता है तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ ही निगाहें रहती हैं। और 28 जनवरी 1950 में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी और संविधान का अनुच्छेद 124 इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। और आप देखें कि इसके लिए कोर्ट ने 3 महीने का समय दिया था, लेकिन तब ऐसा नहीं हो पाया। इसके बाद इसकी तारीख बढ़ाकर 22 मई 2022 कर दी गई थी, लेकिन तब भी तैयारियां पूरी नहीं हुई हो पाई थी और टावर नहीं गिर पाए थे। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में टावर गिराने वाली कंपनी को 3 महीने का समय और दिया, जिसके बाद अब देखेंगे 21 अगस्त 2022 को गिराया जाना था, लेकिन तब टावर गिराने वाली कंपनी एडिफिस इंजीनियरिंग में को एनओसी नहीं मिल पाई थी और इसलिए एक हफ्ते और बढ़ा दिया गया था और 28 अगस्त को ये टावर गिरा दिए जाएंगे। और आपको बता दूं कि इसके आसपास, इन टावरों के आसपास 6000 से ज़्यादा लोग रहते हैं और इसलिए बड़ी सावधानी भी रखी जा रही है कि आसपास के घरों को एक तरह से नुकसान ना हो जब ये गिराया जाए, ठीक है। तो ये कहानी है पूरी आपकी supertech twin tower की।